नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times के special bulletin health and fitness को। अनुलोम विलोम करते समय अक्सर ये पांच गलतियां करते हैं लोग। अनुलोम विलोम एक ब्रीदिंग योग है। अनुलोम विलोम को उंगलियों की मदद से दाएं और बाएं नोस्ट्रिल्स के जरिए बारी-बारी से करते हुए सांस छोड़ने और लेने के तरीके से इसे किया जाता है। दिल को स्वस्थ रखने के लिए ये प्राणायाम फायदेमंद माना जाता है। खर्राटे और साइनस की समस्या दूर करने के लिए भी अनुलोम विलोम फायदेमंद होता है। पाचन और बीपी को बेहतर बनाने के लिए ये प्राणायाम लाभदायक होता है। हालांकि अनुलोम विलोम को करते समय कुछ गलतियों के कारण प्राणायाम का पूरा लाभ आपको नहीं मिल पाएगा। अनुलोम विलोम के दौरान होने वाली गलतियां। अनुलोम विलोम एक आसान व्यायाम है। इस दौरान कुछ गलतियों से आपको प्राणायाम के फायदे नहीं मिल सकेंगे। अगली बार अनुलोम विलोम करने से पहले इन गलतियों को ज़रूर ठीक कर लें। ज़रूरत से ज़्यादा सेट्स ना करें। कई बार लोग अनुलोम विलोम के ज़्यादा सेट्स कर लेते हैं। आपको एक बार में तय संख्या के सेट्स करने से बचना चाहिए। एक बार में तीन से चार सेट से ज़्यादा ना करें। धीमे से सांस भरें और अपनी क्षमता अनुसार अनुलोम विलोम के सेट्स करें। ओवर एक्टिव माइंड यानी अनुलोम विलोम करते समय दिमाग को शांत रखें। सांस खींचते या छोड़ने का एहसास आपको महसूस होना चाहिए। ऐसी जगह बैठे जहां शांत माहौल हो। शोर के बीच आपको ध्यान लगाने में दिक्कत हो सकती है या ब्रीदिंग पैटर्न खराब हो सकता है। असामान्य तरीके से सांस ना ले। तेज या असामान्य सांस लेने से बचें। अपनी क्षमता के मुताबिक सांस लें। फोर्स लगाने की कोशिश ना करें। मुंह से सांस ना लें, ये गलत तरीका है। इसके साथ साथ ही गहरी सांस भरने के लिए फेफड़ों पर जोर ना डालें। केवल सांस लेने और छोड़ने की प्रक्रिया को महसूस करें। सांस छोड़ने का अंतराल छोटा होना। कई लोग अनुलोम विलोम करते समय सांस को तेज भरते हैं, लेकिन सांस छोड़ने का अंतराल छोटा होता है, यानी सांस लेना इन्हेलेशन, सांस छोड़ने एक्सहेलेशन के अंतराल से लंबा हो जाता है। पीठ सीधी ना रखना। अनुलोम विलोम करते समय अपने शरीर और खासकर पीठ को सीधा रखें। अगर आगे झुककर ये आसन करेंगे तो योग खराब हो सकता है। अनुलोम विलोम के दौरान पोस्चर का ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो बैक पेन परेशान कर सकता है।
अनुलोम विलोम करने का सही तरीका भी जान लीजिए। अनुलोम विलोम करने के लिए शरीर को सीधा रखते हुए ध्यानपूर्वक मुद्रा में बैठ जाए। बाएं हाथ से ज्ञान मुद्रा बनाकर दाएं हाथ के अंगूठे से दाईं नासिका बंद करें। उस दौरान बाईं नासिका से श्वास भरें, फिर बाईं नासिका बंद करें और दाईं नासिका से श्वास छोड़ें। इस क्रिया को फिर से दोहराएं। अनुलोम विलोम को ऐसी जगह बैठकर करें जहां ताज़ी हवा हो। प्राणायाम करते समय शरीर और दिमाग को बिल्कुल रिलैक्स रखें। सांसों पर फोकस करें, इससे आसन प्रभावी बनता है। हाथ की उंगलियों का सही इस्तेमाल करें। अंगूठे और तर्जनी उंगली को जोड़ कर रखें। इन टिप्स का इस्तेमाल करके अनुलोम विलोम को आसान बना सकते हैं। ऐसी ही और ख़ास वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।